नमस्कार साथियों, मैं Arvind Sharma MGCI के डिजिटल लर्निंग प्लेटफॉर्म में आपका एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। साथियों, आज मैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट लेकर आया हूं और ये जो इंपॉर्टेंट अपडेट है ये है CUET(UG 2023 की एग्जाम को लेकर। जो विद्यार्थी CUET की तैयारी कर रहे हैं या फिर उन्हें आगे जाकर यूजी कोर्सेस लेना है, उन विद्यार्थियों के मन में बहुत सारी भ्रम की स्थिति बनी हुई है। ये क्या भ्रम है, इस परीक्षा के बारे में संपूर्ण जानकारी मैं आपके लिए लेकर आया हूं ताकि आपके सभी प्रश्नों का उत्तर मिल सके। कैसे आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, कौन-कौन से छात्र कोर्स कौन सा ले सकते हैं, किस तरह की तैयारी आप लोग कर सकते हैं, तैयारी कहां से की जाएगी, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, ये संपूर्ण जानकारी मैं आपके लिए लेकर आया हूं और वीडियो के साथ आप अंत तक जुड़े रहें। अभी मैं ये CUET 2023 परीक्षा संबंधित संपूर्ण जानकारी का भाग एक लेकर आया हूं। भाग एक क्यों लेकर आया हूं और भाग दो में क्या रहेगा, तो मैं आपको बता दूं कि भाग एक में अलग-अलग तरह के जो डिवीजन होते हैं उनमें से हम एग्रीकल्चर डिवीजन के बारे में सबसे पहले बात करने वाले हैं। बाकी सारे जो कोर्सेस हैं, यूनिवर्सिटीज हैं, इनके बारे में हम बात करेंगे, लेकिन भाग दो में करेंगे। अभी मैं आपको कुछ महत्वपूर्ण जानकारी देना चाह रहा हूं, बिना समय बर्बाद किए हमें आगे बढ़ना है। तो सबसे पहली बात हम ये कर रहे हैं कि ये CUET, CUET मतलब कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट इसे कहा है, और ये जो एग्जाम है इसके अंदर आप देखोगे 203 यूनिवर्सिटीज को शामिल किया गया है। 203 प्रकार की यूनिवर्सिटीज में आप डिफरेंट डिफरेंट टाइप के कोर्स करने के लिए इस परीक्षा में शामिल हो सकते हैं। एक ही परीक्षा है और उसमें 203 प्रकार की जो विश्वविद्यालय हैं उनमें अलग-अलग प्रकार के कोर्स में डिग्री करने का मौका आपको मिलेगा। एक ही फॉर्म भरना है। तो दोस्तों, कौन-कौन से कोर्सेस हैं इसकी जानकारी मैं आपको दूंगा। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये CUET की एग्जाम आने के पहले आप देखेंगे कि एग्रीकल्चर डिवीजन में पूरे भारत की सबसे बड़ी जो एग्जाम मानी जाती थी उसका नाम था ICAR। ये जो ICAR की एग्जाम है इसको पहले NTA लेता था, लेकिन इस वर्ष से ICAR की एग्जाम को भी CUET में शामिल कर दिया गया है। और इसके साथ-साथ दूसरी बहुत बड़ी एग्जाम भारत देश में एग्रीकल्चर के लिए जो हुआ करती थी वो थी बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी BHU, वो भी इसी में शामिल हो गई है। तो आपको ये मालूम होना चाहिए कि 203 प्रकार की यूनिवर्सिटीज में से हम जो कोर्स की तैयारी कर रहे हैं वो कौन-कौन सी यूनिवर्सिटीज में है, वो हमारे को यहाँ पर ध्यान से देखना है यूनिवर्सिटी प्रोग्राम सिलेक्शन में। इसमें आपके सामने यूनिवर्सिटी सिलेक्ट करने का आपके सामने कॉलम आएगा। इसमें आप कितनी भी यूनिवर्सिटी ले सकते हैं, इसके लिए आपको कोई एक्स्ट्रा फीस देने की, अलग से पेपर देने की आवश्यकता नहीं है। इसके साथ ही आपको इसमें प्रोग्राम चुनना है। एक ही यूनिवर्सिटी में आप अनेक प्रकार के प्रोग्राम भी चुन सकते हैं। जैसे मैं आपके सामने बता रहा हूं, एक एग्जाम्पल मैंने आपको दिया, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी हमने लिया। अब इसके अंदर आप देख सकते हो अनेक आपको कोर्सेज यहाँ पे नजर आ रहे हैं। जैसे मैंने यहाँ पर लिया है बीएससी एग्रीकल्चर, आप चाहो तो बीएससी बायोलॉजी ले सकते हो, मैथमेटिक्स ले सकते हो, बीए ले सकते हो, बीए एलएलबी ले सकते हो। इसके अलावा और बहुत सारे आपके सामने कोर्सेज यहाँ पर नजर आ रहे हैं, बीकॉम ले सकते हो, बीएससी ऑनर्स, है ना, इस तरह के बहुत सारे कोर्सेस हैं, ये सारे आप यहाँ ले सकते हो। ये सारे कोर्स को ऐड हमने कर लिया। इसके बाद हमें करना क्या है, तो आप देखोगे 203 प्रकार की यूनिवर्सिटीज इसमें जुड़ी हुई हैं, उनमें अलग-अलग कोर्स हैं। जैसे आपने कोई कोर्स लिया, मान लो बीएससी ऑनर्स लिया, तो आपको यहाँ पर क्या करना है, इस कोर्स लेने के बाद यहाँ पर दिखा हुआ है एलिजिबिलिटी, इसको जैसे ही आप क्लिक करेंगे वो आपसे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बताएगा कि भाई इस यूनिवर्सिटी की इस कोर्स के लिए क्या रिक्वायरमेंट है। जैसे हम अगर बीएससी ऑनर्स हॉर्टिकल्चर करना चाहते हैं, हमारे सामने हेमवती यूनिवर्सिटी है, तो इसके लिए क्या चाहिए, तो फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स या फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी या फिजिक्स केमिस्ट्री एग्रीकल्चर या बायोलॉजी केमिस्ट्री एग्रीकल्चर। इतने विषय से तैयारी करने वाले जो छात्र हैं वो इस परीक्षा में शामिल हो सकते हैं। मतलब अगर आप हॉर्टिकल्चर हेमवती यूनिवर्सिटी से करना चाहते हैं तो आपका सब्जेक्ट चाहे पीसीएम हो, चाहे पीसीबी हो, चाहे एबीसी हो, आप सभी लोग शामिल हो सकते हैं। ये नहीं सोचना है कि एग्रीकल्चर लिया है तो ये दे पाएंगे। इसी तरह से हम यहाँ बात कर रहे हैं Banaras Hindu university, BSc honours अगर आप कर रहे हैं यहाँ पर, इसके लिए आप देखोगे क्या क्राइटेरिया दिया हुआ है, तो आपको देखो यहाँ पर फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स चाहिए या फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी चाहिए, या फिर आप देखोगे फिजिक्स केमिस्ट्री एग्रीकल्चर आपको यहाँ पर चाहिए। इस तरह से अगर आप देखते हो आपके ये सब्जेक्ट अगर हैं तो आप इस परीक्षा के अंदर शामिल हो सकते हैं। ये सब्जेक्ट हमारे होने चाहिए, तो इन सब्जेक्ट के साथ आप तैयारी कर सकते हैं। तो जिनका भी सब्जेक्ट है साइंस के, चाहे मैथ्स हो, चाहे बायोलॉजी हो, चाहे एग्रीकल्चर हो, वो इन सभी प्रकार के जो कोर्सेस हैं इनमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। इसके लिए करना क्या होगा कि ये जो टेस्ट पेपर हमारे सामने आया, इसमें हमारे को सब्जेक्ट का चुनाव करना है। तो हमने यहाँ पर जैसे एग्रीकल्चर, बायोलॉजी, केमिस्ट्री और फिजिक्स लिया है। हमने फिजिक्स भी लिया है क्योंकि कहीं पर अगर एबीसी का काम है तो हम एग्रीकल्चर, बायोलॉजी, केमिस्ट्री से काम चला लेंगे। कहीं पर पीसीए का काम है तो हम क्या करेंगे, फिजिक्स, केमिस्ट्री, एग्रीकल्चर से वहां पर हम चाहें तो काम चला सकते हैं। कहीं पर पीसीबी का काम है तो हम ये पीसीबी का काम चला सकते हैं। अगर हमने चार सब्जेक्ट लिए तो तीन तरह के ग्रुप से हम कोर्स का चुनाव कर सकते हैं। ये मैंने आपको बता दिया यहाँ।
अब इसकी तैयारी कैसे की जाए, तो इसकी तैयारी करने के लिए मैं आपको बता दूं, सबसे पहली चीज तो ये कि ये जो CUET की एग्जाम है, CUET, इसमें आप देखोगे कि ट्वेल्थ का ही सिलेबस पूछा जाता है। ट्वेल्थ का जो है इसके अंदर सिलेबस आने वाला है। अब इसीलिए आपका अपना संस्थान MGCI लेकर आ रहा है क्रैश कोर्स। ये जो क्रैश कोर्स है ये आपके लिए लेकर आ रहे हैं हम लोग। इसमें CUET, ICAR, BHU, PAT science group और इसके साथ साथ अदर कोर्सेज जो हैं ये भी आप कर सकते हैं। और ये जो अदर कोर्सेस हैं इसकी जो जानकारी है वो मैं आपको देने वाला हूं सेकंड पार्ट। इस वीडियो का जो सेकंड पार्ट आएगा उसमें मैं आपको ये अदर कोर्सेज की जानकारी देने वाला हूं। अभी आप समझ लें कि ये जो क्रैश कोर्स हम चालू कर रहे हैं, स्टार्ट कर रहे हैं, इसमें सबसे पहले आप देखोगे ICAR और BHU के लिए हम ट्वेल्थ का सिलेबस कंप्लीट कराएंगे। और जब एक बार ट्वेल्थ का सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा तो फिर इलेवेंथ का सिलेबस भी आपको आगे पढ़ाया जाएगा। क्यों? क्योंकि हम इसके साथ अलग-अलग स्टेट की एग्जाम, जैसे PAT साइंस ग्रुप की एग्जाम देने वाले हैं, अगर हम एमपी के स्टूडेंट हैं तो हम एमपी PAT देंगे, अगर हम सीजी के स्टूडेंट हैं तो सीजी PAT देंगे, अगर हम राजस्थान के हैं हम जेट देने वाले हैं। और ये जो परीक्षाएं हैं यहां पर आप देखोगे पूरा सिलेबस आता है। तो हम चाहते हैं कि CUET, ICAR, BHU के साथ साथ आप ये अलग-अलग स्टेट की जो एग्जाम है उसको भी एक बार की तैयारी में निकाल दें। और इसीलिए आप देखोगे क्रैश कोर्स MGCI लेकर आ रहा है। इसकी फीस है मात्र दस हजार रुपये, साथ में आपको एक हजार रुपये का रजिस्ट्रेशन कराना होगा। और इसमें आप देख सकते हैं कि आपको क्या-क्या फैसिलिटी यहाँ पर मिलने वाली है। तो आप देखेंगे हिंदी इंग्लिश की सेपरेट बैचेस होगी, ऑनलाइन और ऑफलाइन की भी सेपरेट बैच होगी। अब ये जो ऑनलाइन क्लास हमारे यहाँ चलने वाली है, इसमें मैं आपको बता दूं कि ज़्यादातर जगह पर ऑनलाइन क्लास की जगह आपको रिकॉर्डेड वीडियो दिए जाते हैं, लेकिन ये जो ऑनलाइन क्लास है ये रियल टाइम लाइव क्लास होगी और ये डिजिटल बोर्ड के ऊपर आपको पढ़ाया जाएगा। जैसे मैं इस डिजिटल बोर्ड के ऊपर आपको पढ़ा रहा हूं, इसी तरह से रियल टाइम लाइव क्लास रहने वाली है आपकी, ताकि आपकी बहुत अच्छे से तैयारी हो सके। और उसी के साथ study material in hard copy, hard copy में आपको यहाँ स्टडी मटेरियल भी दिया जा रहा है। तो ये जो क्रैश कोर्स है हमारा, ये स्टार्ट हो रहा है 25 मार्च से। 25 मार्च से आप ये कोर्स लेकर अपनी बहुत अच्छे से तैयारी कर सकते हैं और हमारे देश के अच्छे अच्छे विश्वविद्यालय जो CUET के माध्यम से जुड़े हुए हैं उनमें जाकर एडमिशन लेंगे और अपना मनपसंद कोर्स लेकर अपना जो सपना है उसको पूरा कर सकेंगे।
दोस्तों, इसी के साथ कुछ और जानकारी मैं आपको दे दूं कि CUET जिसमें ICAR है, BHU है, PAT साइंस ग्रुप है और अदर जो कोर्सेस हैं, इसके लिए हमारे यहाँ ड्रॉप बैच स्टार्ट होने वाली है। ये स्टार्ट होने वाली है 1 मई 2023 से। और इसमें हम लोग अगर बात करें कि यहाँ पर हमारा टारगेट एग्जाम जो है वो कौन से ईयर का रहेगा, तो वो रहेगा 2024, 2024 में होने वाली CUET की एग्जाम यहाँ पर टारगेट रहेगी। इसमें भी आप देखेंगे ड्रॉप बैच में भी क्या-क्या आपको फैसिलिटीज मिलने वाली है। हिंदी इंग्लिश की सेपरेट बैचेस रहेगी, ऑनलाइन ऑफलाइन सेपरेट बैच रहेगी, रियल टाइम लाइव क्लास मिलेगी, स्टडी मटेरियल आपको हार्ड कॉपी में मिलेगा। ये सारी सुविधाएं आपको मिलने वाली है। ये CUET का मैंने आपको ड्रॉप बैच बताया। इसी तरह से हम लोग यहाँ पर देखें कि न्यू बैच हमारे यहाँ स्टार्ट हो रही है। PAT AG 123 group से जो लोग तैयारी करते हैं PAT की, उनके लिए भी क्रॉस कोर्स स्टार्ट हो रहा है। ये ऑनलाइन अलग है, ऑफलाइन अलग है, दोनों की सेपरेट बैच है। ये स्टार्ट हो रहा है 1 अप्रैल 2023 से। इसकी फीस भी है मात्र दस हज़ार रुपये प्लस रजिस्ट्रेशन। ऑनलाइन लेंगे तो भी सेम फीस है, ऑफलाइन में भी सेम फीस आपको मिलने वाली है। और AG 123 group की अगर हम लोग बात करें, 2024 जिनका टारगेट एग्जाम है उनके लिए ड्रॉप बैच स्टार्ट हो रही है और ये होने वाली है 15 मई 2023 से। 15 मई 2023 से ये बैच हमारी स्टार्ट होगी और इसके लिए सारे जो फीचर्स हैं वो यहाँ पर लिखे हुए हैं कि ऑनलाइन ऑफलाइन सेपरेट बैच होती है, हिंदी इंग्लिश की सेपरेट बैच होती है, रियल टाइम आपको यहाँ लाइव क्लास मिल रही है और साथ में हार्ड कॉपी में आपको स्टडी मटेरियल मिलने वाला है। दोस्तों, MGCI की स्थापना 2004 में हुई थी और नौ लखा क्षेत्र में MGCI Agriculture में पूरे प्रदेश ही नहीं देश का सर्वश्रेष्ठ संस्थान बनता चला गया। आपका प्रेम विश्वास हमें मिलता गया और MGCI जो है अपनी ग्रोथ करता गया। इसी के साथ अनेक विद्यार्थियों का हमारे से लगातार संपर्क रहा और उनका ये कहना था कि सर जिस तरह से एग्रीकल्चर में मिनिमम फीस में जैसी शिक्षा MGCI दे रहा है, इसी तरह का अगर कोर्स हमारे को मेडिकल या आईआईटी के फील्ड में मिल जाता, इंजीनियरिंग फील्ड में मिल जाता, तो हमारे जो छोटे भाई बहन हैं, हमारे जो साथी लोग हैं, वो भी कम फीस में बहुत अच्छी तैयारी कर सकते हैं। तो आपके इस अपार प्रेम के कारण MGCI ने गीता भवन क्षेत्र में नीट और आईआईटी के लिए पूर्ण समर्पित सेंटर का शुभारंभ किया। ये जो सेंटर का शुभारंभ हुआ ये हुआ 8 मई 2022 में। ये हमारा सेंटर जो है इसकी शुरुआत गीता भवन क्षेत्र में की गई।
इस सेंटर की शुरुआत की कुछ झलकियां आपके सामने हैं, कुछ बिल्डिंग, उद्घाटन और इसके बारे में सारी पिक्चर्स मैं आपको बता नहीं सकता हूं, लेकिन मैंने कुछ यहाँ पे झलकियां आपको दिखाई है। ये गीता भवन सेंटर की है जो नीट और आईआईटी के लिए पूरी तरह से समर्पित है। इस सेंटर की शुरुआत 8 मई 2022 में हुई और मैं आपको बता दूं कि अक्टूबर में ही इस सेंटर के ऊपर हमारे को एडमिशन जो है वो क्लोज करना पड़ गए। आप देखोगे कि हमारे पास जगह नहीं बची। इतना प्रेम आप जैसे विद्यार्थियों का हमें मिला और इसी को देखते हुए MGCI जो है, MGCI के गीता भवन पर पहले सेंटर की अपार सफलता के बाद गीता भवन क्षेत्र में MGCI NEET और आईआईटी के लिए अपना दूसरा सेंटर, जबकि MGCI का कुल मिलाकर तीसरा सेंटर प्रारंभ होने जा रहा है। और आपके सामने ये सेंटर हमारा तैयार है। इसकी कुछ झलकियां आपके सामने मैं रख रहा हूं। सेंटर जो है हमारा तैयार हो गया है, इसमें टेस्ट हुआ है, बहुत जल्दी इस सेंटर का भी शुभारंभ किया जा रहा है। तो आप लोग MGCI के साथ जुड़कर अपने भविष्य जो है उसको सुरक्षित हाथों में दे सकते हैं। ये अपने पहले वीडियो में मैंने एग्रीकल्चर डिवीजन के बारे में, एग्रीकल्चर रिलेटेड ICAR BHU की एग्जाम के बारे में मैंने जानकारी दी। मैं बहुत जल्दी अपना दूसरा वीडियो लेकर आ रहा हूं जिसमें अदर कोर्सेज जो मैंने बताए, जो कि एग्रीकल्चर के अलावा विद्यार्थी CUET का फॉर्म भर के अलग-अलग तरह के कोर्स करना चाहते हैं, कौन सी यूनिवर्सिटी में कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, इसकी संपूर्ण जानकारी मैं अपने CUET जो एग्जाम का सेकंड पार्ट है उसमें लेकर आ रहा हूं। इस वीडियो को भी देखें, अपने साथियों को बताएं और उस दूसरे वीडियो के लिए आप तैयार रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।